दोस्तों नमस्कार। प्रधानमंत्री narendra modi ने ऐतिहासिक फैसला लेकर दोस्तों चोट तो दी है congress और sonia gandhi को, लेकिन दर्द महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray और उनकी पार्टी को होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसलिए अब लोग पूछ रहे हैं कि uddhav thackeray और congress के बीच का आखिरकार रिश्ता क्या कहलाता है। कहीं यह रिश्ता सत्ता की लालसा का तो नहीं, क्योंकि congress को लेकर इतनी चिंता ठाकरे सरकार ने पहले कभी नहीं की थी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार पूरा माजरा क्या है, किस वजह से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray, उनकी पार्टी जो है इतनी ज्यादा तिलमिलाई हुई है। rajiv gandhi खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलने के मुद्दे पर shiv sena ने दोस्तों केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला है और मोदी सरकार को जो है घेरने की कोशिश की थी, लेकिन देश की जनता ने उल्टा उन्हें ही ट्रोल करना शुरू कर दिया। shiv sena के मुखपत्र samana में इसकी आलोचना की गई है। दोस्तों samana में लिखा गया है कि टोक्यो ओलंपिक के कारण देश में अन्य खेलों पर उत्साह के साथ चर्चा होने के दौरान नीरज चोपड़ा ने भाला फेंककर जो है देश को पहला स्वर्ण पदक दिलाया। इस स्वर्णिम पल का उत्सव मनाए जाने के दौरान ही केंद्र सरकार ने राजनीतिक खेल खेला है और इससे जो है राजनीतिक खेल के कारण कईयों का मन, मन जो है दोस्तों दुखी हो चुका है। वैसे दोस्तों ये नाम बदले जाने पर मन सिर्फ shiv sena और congress का ही दुखी दिखाई दे रहा है, बाकी पूरे देश की जो जनता है वो उत्साह मना रही है। rajiv gandhi खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर major dhyan chand खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। दोस्तों rajiv gandhi ने अपनी पूरी जिंदगी में कभी हॉकी का डंडा नहीं पकड़ा, लेकिन उनके नाम से खेल रत्न पुरस्कार क्यों? इसके पीछे आखिर लॉजिक क्या है? क्यों नहीं नाम बदला जाना चाहिए था? क्यों shiv sena के नेता इतने ज्यादा तिलमिलाए हुए हैं? अगर एक महान हस्ती जो है major dhyan chand के नाम पर अगर ये पुरस्कार उनका नाम बदलकर रख दिया गया तो इसमें परेशानी क्या है? congress जो है विलाप अलाप पे ठीक है, लेकिन shiv sena इतनी ज्यादा परेशान क्यों है? दोस्तों आगे samana में लिखा गया कि आज मोदी सरकार ने rajiv gandhi खेल रत्न पुरस्कार का नामकरण major dhyan chand खेल रत्न पुरस्कार के रूप में किया है। इसका अर्थ पहले की सरकारें dhyan chand को जो है भूल गई थी, ऐसा नहीं है, ये दावा कर रहा है samana। वर्ष 1956 में dhyan chand को तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। 3 दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी को इस महान खिलाड़ी को दिल्ली में मौत हो गई थी। dhyan chand का दोस्तों जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। dhyan chand के नाम पर राष्ट्रीय पुरस्कार भी प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों आज जो shiv sena rajiv gandhi के लिए इतना विलाप करने में लगी हुई है, यही shiv sena ऐसा कोई भी नामकरण नहीं रहता था जहां पर rajiv gandhi के नाम पर जिसका विरोध ना करती हो। कई बार तो विरोध इस हद तक shiv sena ने दोस्तों किया है कि आखिरकार rajiv gandhi का नाम हटाना ही पड़ गया है और उस नाम को रखना पड़ा जो shiv sena सजेस्ट कर रही थी।
लेकिन आज जब मोदी सरकार ने major dhyan chand को बड़े सम्मान से नवाजा है तो दोस्तों congress को तो अंदरूनी चोट लगी है, वो तो बोल भी नहीं पा रहे हैं, लेकिन shiv sena का दर्द बाहर निकलकर सामने आ रहा है। वैसे दोस्तों congress को हर उस शख्स से परेशानी है जिसने भारत का गौरव बढ़ाने का काम किया हो। congress को तो दोस्तों तब मजा आता है जब पाकिस्तान उनके नेताओं की तारीफ में कसीदे पढ़ने लगता है, जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कहते हैं कि rahul gandhi जो है बहुत ही बढ़िया नेता हैं, वो एकदम से तगड़ी वाली पॉलिटिक्स कर रहे हैं, और जब हमारे पीएम को गालियां देता है पाकिस्तान, तब जो है congress को ठंडक पहुंचती है। samana में पुरस्कार के नाम बदलने का एक ही मकसद बताया गया है और वो shiv sena के मुताबिक है द्वेष की राजनीति। samana में लिखा गया है कि major dhyan chand को सम्मान देने के लिए एक इससे भी बड़ा पुरस्कार शुरू किया जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं करके उन्नीस सौ बानवे से चले आ रहे पुरस्कार की जो दरअसल प्रथा चली आ रही थी, अभी तक rajiv gandhi के नाम से दिया जा रहा था, उसका नाम बदलकर राजनीतिक खेल खेला गया है shiv sena के मुताबिक। shiv sena के मुखपत्र में खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलने की वजह जनभावना को बताए जाने पर भी ऐतराज उठाया गया। samana के मुताबिक जनभावना अगर dhyan chand के साथ है तो अन्य खिलाड़ियों के साथ भी है। samana में लिखा है कि पीवी सिंधु ने तो लगातार दूसरी बार ओलंपिक पदक जीता है। महाराष्ट्र के खाशाबा जाधव का कारनामा भी बड़ा ही था। हेलसिंकी ओलंपिक में पहला व्यक्तिगत पदक जीतने वाले वो महान कुश्ती खिलाड़ी थे। ओलंपिक में अपने पहलवानों ने पदक जीता तो खाशाबा जाधव के नाम पर खेल रत्न पुरस्कार हो, ऐसा सुविचार किसी के मन में क्यों नहीं आना चाहिए। वो ठीक है, जो वहां के खिलाड़ी रहे उसके लिए shiv sena कुछ भी कर सकती है, किसी ने रोका है क्या? dhyan chand हॉकी के जादूगर, उसी तरह खाशाबा कुश्ती के जादूगर थे, ये shiv sena का कहना है। जनभावना वगैरह कहने के लिए ठीक है, पर वर्तमान शासक तय करते हैं वही जनभावना, और उस जनभावना पर भजन और ताल बजाना ही चल रहा है। आखिर में दोस्तों samana में लिखा गया कि rajiv gandhi खेल रत्न पुरस्कार का major dhyan chand खेल रत्न पुरस्कार के रूप में नामकरण करना यह जनभावना ना होकर इसे राजनीतिक खेल कहना होगा। rajiv gandhi के बलिदान का अपमान किए बिना भी major dhyan chand को सम्मानित किया जा सकता था, ऐसा दावा ठोक रही है shiv sena. हिंदुस्तान ने वो परंपरा और संस्कृति खो दी है, आज dhyan chand को भी वैसे खराब ही लग रहा होगा। इस तरीके की दलीलें दोस्तों नाम बदले जाने को लेकर महाराष्ट्र की जो shiv sena पार्टी है उसके samana, उसका दरअसल जो मुखपत्र samana है उसमें इस तरीके का जो है राग अलापा जा रहा है। तो दोस्तों प्रधानमंत्री narendra modi ने सटीक फैसला लेते हुए जैसे ही नाम बदला, चोट तो लगी है congress पार्टी को, sonia gandhi को, rahul gandhi को, प्रियंका गांधी को, लेकिन दर्द हो रहा है uddhav thackeray को, उनकी पार्टी shiv sena को, जो कि सीधे तौर पर मुखपत्र में छप रहे लेख में बयां करता हुआ दिखाई दे रहा है। और दावा क्या ठोका जा रहा है, इससे देश की जनता आहत हो चुकी है। मुझे नहीं लगता कि इन पार्टियों को छोड़ दें तो देश की कोई भी जनता ये सोच रही होगी कि major dhyan chand दोस्तों कितने बड़े खिलाड़ी थे, कितनी बड़े शख्सियत थे, अगर उनके नाम पर अगर अवार्ड रख दिया गया है तो इसमें बुराई क्या है? इसमें समझ में नहीं आता। इन लोगों को जो है क्रिटिसाइज करने का सिर्फ और सिर्फ मौका चाहिए। प्रधानमंत्री narendra modi की आलोचना के लिए इन्हें कुछ भी मुद्दा चाहिए, ये लोग बोलना शुरू हो जाते हैं। बहरहाल दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi ने सोनिया सेना को चोट पहुंचाई है और दर्द निकल रहा है uddhav thackeray का। इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड अपने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।